देखा जाए तो आज आपके पास जो इनकम आने का रास्ता होगा वो एक ही रास्ता होगा, लेकिन उस इनकम को ख़त्म करने के जो रास्ते होंगे वो बहुत सारे होंगे। जैसे आपके बच्चों की स्कूल की फ़ीस हो गई, आपके घर के जो भी बिल वगैरह होते हैं, इसके अलावा आपके घर के खाने पीने के खर्चे, आपके मोबाइल के खर्चे, इसके अलावा आपके घर परिवार में कोई मेडिकल इमरजेंसी आ जाती है तो उसमें जो भी आपका पैसा खर्च होता है, इसके अलावा यदि आपके घर परिवार में रिश्तेदार में कोई शादी आ जाती है तो उसमें भी आपका पैसा खर्च होता है। तो देखा जाए तो इनकम एक रास्ते से आती है, लेकिन उसके जाने के रास्ते बहुत सारे हैं। लेकिन देखा जाए तो बात ये नहीं है कि इनकम आपके पास एक रास्ते से आती है और कई रास्तों से खत्म हो जाती है। एक बहुत बड़ी बात है वो ये है कि चलो आज तो आपकी इनकम आती है, आपकी उम्र बीस पच्चीस तीस साल की है, आप आप बहुत अच्छा काम करते हैं, जॉब करते हैं या बिजनेस करते हैं, वहाँ से आपके पास इनकम आ जाती है और फिर उस इनकम को आप कई रास्तों से खर्च कर देते हैं। लेकिन मैं आपको बताना चाहूँगा आज से कुछ साल बाद, यानी जब आपकी उम्र पचास साठ साल की होगी तो उस समय देखा जाए तो ये जो इनकम आने का रास्ता है ये पूरी तरह बंद हो चुका होगा, यानी इनकम आपके पास नहीं आएगी। लेकिन जो ये खर्चे के जो रास्ते हैं, खाने पीने के खर्चे, घूमने फिरने के खर्चे, मेडिकल वगैरह के खर्चे, इसके अलावा जो भी आपके शौक मौज के खर्चे हो, यानी छोटे से छोटे बड़े से बड़े जो भी आपके खर्चे हैं वो आपको आगे भी लगेंगे ही लगेंगे। कुछ खर्चों के नाम बदल जाएंगे, लेकिन आपको आपके आगे का जीवन जीने के लिए पैसा तो लगेगा ही लगेगा। और देखा जाए तो आपकी इनकम बंद हो चुकी होगी, तो आप कैसे मैनेज करोगे? और देखा जाए तो ये कंडीशन आपके जीवन में आना ही आना है, क्योंकि ऐसा कभी नहीं हो सकता कि कोई व्यक्ति जीवन भर हट्टा कट्टा रहे, यानी ऐसा नहीं हो सकता कि हर उम्र में आप पैसा कमा ही पाएंगे। एक दिन ऐसा आएगा जिस समय आपका शरीर आपका साथ नहीं देगा, आप चाहकर भी मेहनत नहीं कर पाओगे, और जब आप मेहनत नहीं करोगे तो आपके पास पैसा कहाँ से आएगा? तो देखा जाए तो पैसा तो नहीं आएगा, लेकिन आपके पास खर्चे तो बने रहेंगे। तो इस कंडीशन में आपको कितनी सारी समस्याओं का सामना करना पड़ेगा, कभी सोचा है आपने? तो यदि आप इन समस्याओं से बचना चाहते हैं, अपने रिटायरमेंट को यानी अपने बुढ़ापे को पूरी तरह से आर्थिक रूप से सुरक्षित रखना चाहते हैं, तो इसके लिए जो एक बहुत अच्छा उपाय है, बहुत अच्छा समाधान है, तो जो समाधान है वो ये है कि आज ही आपको एक पेंशन प्लान ले करके अपने रिटायरमेंट को यानी बुढ़ापे को पूरी तरह से आर्थिक रूप से सुरक्षित कर देना चाहिए। यानी जब आपके पास इनकम आने बंद हो जाएगी उस समय यदि आज आप पेंशन प्लान लेके रख लेते हैं तो उस समय आपको हर महीने पैसा मिलता रहेगा, जिससे कि आपके आगे के जो भी खर्चे होंगे उसे आप बहुत ही आसानी से मैनेज कर सकेंगे। तो देखा जाए तो हर कंडीशन में आपकी इनकम को सुरक्षित रखने के लिए, अपने रिटायरमेंट को सुरक्षित रखने के लिए आपको आज ही एक इंश्योरेंस पॉलिसी पेंशन प्लान के हिसाब से ले लेना चाहिए। क्योंकि देखा जाए तो इंश्योरेंस पॉलिसी के जरिए यदि आप पेंशन प्लान लेते हैं तो इसके आपको बहुत सारे बेनिफिट मिल जाते हैं। सबसे बड़ा बेनिफिट तो आपको यही मिल जाता है कि यदि आप इस दुनिया में रहोगे तो रिटायरमेंट में आपको पैसा मिलेगा ही मिलेगा। लेकिन भगवान न करे यदि बीच में आपके साथ कभी कुछ सुख दुख हो जाता है तो उस कंडीशन में आपके परिवार को एक बहुत अच्छा अमाउंट मिल जाएगा, जिससे उन्हें कभी भी किसी के सामने हाथ फैलाने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी। वो उसी तरह से अपने खर्चों को मैनेज कर सकेंगे जिस तरह से आपके रहने पर करते थे। तो क्योंकि देखा जाए तो इस कंडीशन में भी आपकी इनकम बंद हो जाएगी, लेकिन जो ये खर्चों के रास्ते हैं आपके परिवार के, ये बंद नहीं होंगे, पैसा तो इस कंडीशन में भी लगेगा ही लगेगा। तो देखा जाए तो यदि आप इंश्योरेंस पॉलिसी के जरिए पेंशन प्लान ले लेते हैं तो आपको दोनों तरफ बेनिफिट मिलता है। यदि आप हो तो आपके रिटायरमेंट की व्यवस्था हो जाएगी, और यदि आप इस दुनिया में नहीं रहते हैं तो आपके परिवार को किसी तरह की आर्थिक समस्या का सामना नहीं करना पड़ेगा।
तो कॉल कीजिए अपने इंश्योरेंस एडवाइजर को और उससे एक बहुत अच्छी इंश्योरेंस पॉलिसी लेकर, यानी एक बहुत अच्छा पेंशन प्लान लेकर अपने रिटायरमेंट को आज ही आर्थिक रूप से सुरक्षित कीजिए।